जो ये गाड़ी है ना, करीबन मैं इसको छः दिन से ड्राइव करने लग रहा हूँ। तो छः दिन से मैं इस गाड़ी का मालिक रहा हूँ। तो आज की वीडियो में ना मैं इसका एक ownership दूंगा कि इन छः दिन के अंदर मुझे इस गाड़ी के अंदर में क्या अच्छा लगा है और क्या बुरा लगा है। इस गाड़ी में जो डेली रनिंग मैंने निकाली है ना, करीबन 120 किलोमीटर की निकाली है। और ये गाड़ी मेरे साथ मेरे भाई ने भी चलाई है, मेरे पापा ने भी जो है इस गाड़ी को ड्राइव किया है। तो उन सब का एक फीडबैक लेके आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। जैसे ये गाड़ी अगर आप लेना चाहते हो ना, दो बैटरी पैक के अंदर में आप लोग को मिल जाती है, 35 किलोवाट में और 25 किलोवाट में। बेस को छोड़ के उसके ऊपर जब सभी वेरिएंट है ना, सभी के अंदर में दोनों बैटरी पैक का ऑप्शन आप लोग को मिल जाएगा। जैसे 35 किलोवाट है तो 35 किलोवाट के हिसाब से 35 यूनिट जो है इस गाड़ी ने निकालनी चाहिए थी, पर इस गाड़ी को जब मैंने ज़ीरो टू हंड्रेड चार्ज किया तो इस गाड़ी ने 42 यूनिट जो है यहाँ पे निकाली। अगर आप उसको कैलकुलेशन करोगे 7 यूनिट के हिसाब से तो लगभग आप लोग के 294 रुपीज़ की जो है इस गाड़ी ने यहाँ पे यूनिट कंज्यूम की है। अब रेंज की बात आती है, इलेक्ट्रिक गाड़ी लेते हो तो सबसे पहले भाई उसकी रेंज पूछते हो। तो इस गाड़ी ने जो मुझे एसी के साथ में, बिल्कुल लो टेम्परेचर एसी के साथ में, और हमेशा इस गाड़ी में 2 से 3 जने बैठे हैं। इस गाड़ी को मैंने ट्रैफिक में भी चलाया है, हाईवे पे चलाया है। हाईवे पे लगा लो आप 10 एक किलोमीटर पूरे दिन में, जैसे मान लो 120 किलोमीटर मैंने पूरे दिन ड्राइव की ना, तो वहाँ पे 30 एक किलोमीटर मैंने इसको हाईवे पे चलाया है, और बाकी जो बचा है उसको मैंने ट्रैफिक में, गाँव में, मिट्टी में, टूटे फूटे में, इन सब के अंदर में चलाया है। तो ये सारी चीज़ मिला के मुझे इस गाड़ी ने लगभग भाई दो सौ, दो सौ सत्तर किलोमीटर की रेंज दिया है। ज़ीरो टू हंड्रेड जो है मैंने वो किया था। अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो मैंने चैनल पे डाल रखी है, और यूनिट ही कंजप्शन किस हिसाब से इसने खाई तो वो वीडियो भी जो है मैंने अपने चैनल के ऊपर में डाल रखी है। अब बात करें गाड़ी की लुक्स की, तो जो पंच अपनी नॉर्मल पेट्रोल के अंदर में आती है ना, सेम ही लुक मिलेगी, बट जो इस गाड़ी का ये पर्टिकुलर कलर इन्होंने दिया हुआ है, ये भाई वाइट का भी कॉम्बिनेशन है, ग्रे का कॉम्बिनेशन है, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और इंटीरियर्स के अंदर में से इस गाड़ी के अंदर में ये बहुत अच्छी बात है कि जैसे नॉर्मल पंच आती है उसके अंदर में आता है डार्क कलर का इंटीरियर, और इसके अंदर में दे रखा है लाइट वाइट से कलर का इंटीरियर दे रखा है। तो कंपैरेटिवली डार्क कलर से लाइट कलर के इंटीरियर बैठते हो ना, तो आप लोग को थोड़ा सा खुला खुला सा और अच्छा सा यहाँ पे महसूस होता है। जो गाड़ी के अंदर में कैमरे दिए हुए हैं, वैसे 360 डिग्री कैमरा मिल जाता है, हर एक कैमरे की क्वालिटी इस टाइप की मिलेगी जैसे मान लो कि गाड़ी के अंदर में आईफोन यहाँ पे फिट कर दिया हो। पीछे की तरफ में defogger, wiper, high mount stop lamp, LED tail lights जो है गाड़ी के अंदर मिल जाती है। और गाड़ी के अंदर में जो लाइट का थ्रो है, इसके अंदर में एलईडी हेडलाइट्स दे रखी हैं, तो उन लाइट का थ्रो भाई मुझे इतना अप टू द मार्क नहीं लगा है। वो लाइट जो है और बेटर हो सकती थी, ऑलरेडी बेटर है पर वो थोड़ी सी और इम्प्रूव हो सकती थी इस गाड़ी के अंदर में। जो सस्पेंशन का सेटअप दे रखा है गाड़ी के अंदर में, भाई कैसे भी रास्तों में चला लो इस गाड़ी को, बेशक टूटे फूटे में चला लो, या फिर जहाँ पे रोडिया वगैरह नहीं होती, जो वैसे रोड़ी वाला रोड होता है, उनके अंदर में क्या है मोस्टली गाड़ियाँ बज सी जाती हैं या गाड़ी के अंदर में से आवाज़ आती है। इस गाड़ी के अंदर में भाई ना तो कोई रैटलिंग नॉइस है, ना कहीं डैशबोर्ड में से आवाज़ आ रही है, ना गाड़ी खिड़कियों में से आवाज़ आ रही है। और गाड़ी का जो सस्पेंशन है वहाँ पे भाई धचकी सी नहीं लगती है बिल्कुल भी।
बिल्कुल मक्खन मलाई की तरह जो ये गाड़ी है निकल के चली जाती है। एक और चीज़ जो मुझे इसके अंदर में इतनी सही नहीं लगी वो है इसके डोर हैंडल्स। भाई अगर यहाँ ऊपर की जगह या नीचे होते तो और ज़्यादा बेटर इसके अंदर में हो सकता था। पर इसकी एक और बढ़िया चीज़ क्या है, जो इस गाड़ी के डोर्स खुलते हैं ना भाई, ये देखो पूरे के पूरे 90 डिग्री ओपन हो जाते हैं। नॉर्मल गाड़ियों के अंदर बैठना, फिर अपनी पंच में या अल्ट्रोज में, इन दोनों गाड़ियों के अंदर बैठना, साफ साफ आप लोग को डिफरेंस पता चल जाएगा कि भाई नॉर्मल से इसके अंदर में कितना बेटर मिलता है। अब देखो जो ड्राइवर वाली सीट है ना, मैंने छः फुट के अकॉर्डिंग यहाँ पे एडजस्ट कर रखी है, और पीछे की तरफ मैं जैसे बैठता हूँ तो भाई अगर आप देखोगे ना तो स्पेस काफ़ी अच्छा बचा हुआ है। और जो इसकी सीट्स है ना यूँ टेपर से में दे रखी है, और जो रेक्लाइनिंग एंगल है वो भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। कैबिन के अंदर में यूँ है स्पेस आप लोग को ठीक ठाक मिलेगा। चार जने जो है गाड़ी के अंदर में बिल्कुल कंफर्टेबली यहाँ पे बैठ के जा सकते हैं। और ऐसा भी नहीं, और देखो अब अंडर थाई सपोर्ट देखो इसके अंदर में, अगर नीचे बैटरी पैक है, नीचे बैटरी पैक होने से ऐसा इसके अंदर में नहीं हुआ है कि जो मेरे पैर हैं वो यहाँ पे ऊपर से उठ गए हों, उनका भाई बिल्कुल ठीक है। और सीट के नीचे भी है स्पेस दिया गया है, तो अपने पैर आसानी से जो है इसके अंदर में स्ट्रेच यहाँ पे हो जाते हैं। पीछे की तरफ में गाड़ी में एयर के वेंट्स नहीं है, पर एयर फ्लो जो है गाड़ी की ऐसी थी कि आगे से लेके पीछे तक में काफ़ी अच्छी हवा गाड़ी के अंदर में आ जाती है, और कूलिंग भी जो है गाड़ी के अंदर में बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है। ऊपर से वेंटिलेटेड सीट्स दे रखी है भाई, इनका तो मज़ा आप लोग को पता है, धूप में खड़ी है सीट बिल्कुल सड़ जाती है गर्मियों के अंदर में। जैसे वेंटिलेटेड सीट चलाओ पाँच मिनट को और आपकी गाड़ी एकदम मस्त चिल्ड सी यहाँ पे हो जाती है। अब गाड़ी के अंदर में एक जो चीज़ मुझे हल्की सी नेगेटिव लगी है वो है इसका ये वाइट स्टीयरिंग व्हील। मान लो चलो सीट्स का या डैशबोर्ड का तो फिर भी देखा जाए, पर जो स्टीयरिंग व्हील है ना वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी गंदा होगा अगर वाइट है तो। पर भाई लुक्स मैटर, आजकल लोग बाग क्या है लुक्स के लिए कुछ भी करा देते हैं, कुछ भी, तो लुक्स में तो देखने में बहुत ज़्यादा शानदार लग रहा है। और टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील ना यूँ लगा लो मैंने पहली बार ही ड्राइव किया है, तो ड्राइव करने में भाई जो मैंने थ्री स्पोक आता है कंपैरेटिवली टू स्पोक में काफ़ी ज़्यादा मजे आते हैं भाई। यूँ सिंपली इस तरीके से आप पकड़ के चला सकते हो। और जैसे जो इसकी स्क्रीन टच स्क्रीन दी हुई है और जो बीच में इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वाली स्क्रीन है, इनके अंदर में वैसे कितनी ही धूप में ले जाओ एकदम ब्राइट है दोनों की दोनों, इनके अंदर में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और जो गियर नॉब देख दे रखा है इसके अंदर में हल्की सी भाई उलझन सी लगती है यूँ बार बार इस तरीके से सेलेक्ट करने में। पर भाई एक चीज़ और है, मैंने इसको बाद में थोड़ा सा यूज़ किया ना, देखो जैसे अभी पी के अंदर में जो है गाड़ी लगी हुई है, अब मेरे को डी में लगानी है तो यूँ स्लो स्लो करके लगाने की कोई जरूरत नहीं है, इसको यूँ कर दूंगा ना सीधा डी में लग गई मेरी गाड़ी। अब पी में लगानी मेरे को, सीधा यूँ कर दो, सीधा पी में लग गई। तो यूँ भी जो है ये हो जाती है। और ये चीज़ ना मेरे को बाद में पता लगी कि मैं तेज़ भी घुमा दूँगा ना तो भी जो है ये रिस्पॉन्स कर देता है, देखने में बहुत बढ़िया है। और जो इसके ऊपर में स्क्रीन दे रखी है ना, ये भी भाई बिल्कुल भी धूप वगैरह में कोई भी दिक्कत नहीं करता है। इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक दे रखे हैं। अगर मान लो आप गाड़ी के अंदर में थोड़ा सा सामान एक्स्ट्रा कैरी करना चाहते हो, जो आप मतलब जैसे मान लो आपके घर में छोटे बच्चे हैं या फिर कोई और चीज़ है, वो पीछे आप डिग्गी में रखोगे तो उसके साथ में छेड़खानी करेंगे, तो जो ये वाली चीज़ है ना, ये इसके अंदर में एक्सेसरीज में आप ले सकते हो। और जो अपना थोड़ा बहुत सामान है वो इसके अंदर में यहाँ पे कैरी कर सकते हो। अब कुछ भी सामान लो इसके अंदर रख दो, किसी को भाई भनक भी नहीं होएगी कि यहाँ पे भी सामान रख के जा सकता है। और जो इसका लिड दे रखा है ना, ये भाई बड़ी बढ़िया जगह दे रखा है। अगर मान लो जैसे घर है, घर के अंदर में आप गाड़ी घुसाते हो, जैसे मान लो आ, सीधी गाड़ी घुसाई, बैक करने की जगह नहीं है, सीधी गाड़ी घुसाने में क्या है, इस साइड में लिड दे रखा है तो वो दीवार की साइड में आ जाता है। फिर वो तो दीवार की साइड में आने से क्या है, गाड़ी चार्जिंग नहीं हो पाती है। पर जो आगे की तरफ में दे रखा है ना भाई, गाड़ी सीधी घुसाई और सीधा के सीधा जो है यहीं पे चार्जिंग में आपका स्लॉट डल जाएगा। तो इस वजह से भाई जो आगे वाली पोजीशन है कंपेरेटिवली मुझे साइड वाली पोजीशन से ज़्यादा यूजफुल यहाँ पे लगी है। ब्रेकिंग गाड़ी की बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है भाई, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। मैंने ना इस गाड़ी का एक जीरो टू हंड्रेड भी टेस्ट किया है, इको मोड के अंदर में और सिटी मोड के अंदर में जीरो टू हंड्रेड इस गाड़ी ने मारी थी साढ़े बारह सेकंड में। वहीं इस गाड़ी ने स्पोर्ट्स मोड के अंदर में मारी है शायद साढ़े नौ सेकंड के अंदर में। ये भाई वो नहीं बता रहा मैं, ब्रोशर्स देख के नहीं बता रहा कि साढ़े नौ सेकंड वहाँ लिखती तो साढ़े नौ सेकंड में मारी है। ये मैंने वीडियो बना रखी है और आप वो वीडियो देख सकते हैं। और जो इस गाड़ी की टॉप स्पीड जाती है 140 किलोमीटर पर आवर की जाती है। और एक और चीज़ है, जैसे मान लो गाड़ी के अंदर में बैटरी बीस परसेंट से कम होती है तो भाई कोई भी दिक्कत नहीं आती है, वही स्पीड चलेगी, एसी भी काम करेगा, मोड्स भी काम करेंगे। पर इस गाड़ी की जो बैटरी की बैटरी परसेंटेज है वो पाँच परसेंट से नीचे चली जाती है, छः परसेंट से नीचे चली जाती है। तो तब क्या होगा, इसके अंदर में जो एसी है वो काम करना छोड़ देगा, गाड़ी के जो मोड्स हैं वो वहाँ पे काम करने छोड़ देंगे, और जो स्पीड है वो आप लोग की शायद छप्पन किलोमीटर पर घंटे की ही जाएगी। तो वो वीडियो मैंने डाल रखी है कि कितने परसेंटेज पे गाड़ी का क्या रिस्पॉन्स आता है। ओवरऑल मेरा इस गाड़ी का जो फीडबैक है, जो मैंने इस गाड़ी को चलाया, इतने दिन चलाया, तो भाई मैं इस गाड़ी को लेके बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ। लॉन्ग रेंज जो है ये मैं गाड़ी ड्राइव करने लग रहा था, और लॉन्ग रेंज के अंदर में जो पावर है उसका भी यहाँ पे डिफरेंस आता है। इस गाड़ी के अंदर में आठ साल या फिर एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है बैटरी और मोटर की, और जो गाड़ी की कंप्लीट है वो तीन साल या फिर एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर की आप लोगों को मिलती है। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक कर जाना। जय श्री राम, जय बजरंगबली।